कल है 28 सितंबर, यानी कि एकादशी तिथि, पितृ एकादशी है। तो इस दिन एकादशी का तर्पण तो होगा ही, साथ में एक छोटा सा उपाय है जो कि जिसका कुछ काम ना बन रहा हो, सब काम करके थक चुके हों, तो गुरुदेव जी ने एक ऐसा उपाय बताया है जिसे करके आप बहुत ही जल्दी से एक एक हफ्ते के अंदर ही रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। अगर आपकी कोई ऐसी मनोकामना बहुत सालों से आपने सोच रखा है, वो मनोकामना नहीं पूरी हुई और वो आपके पास धन की जो है आवाजाही नहीं हो रही है, व्यापार नहीं चल रहा है, नौकरी नहीं लग रही है और कर्जा लेने की नौबत आ गई है, तो सब तरह से मतलब धन के रास्ते जो है बंद हो चुके हैं, तो उसके लिए एक उपाय बताया है, उसे आप एकादशी वाले दिन कर सकते हैं, नहीं तो कोई विशेष तिथि pitrapaksh की, जैसे कि सर्वपितृ अमावस्या आएगी उसमें कर सकते हैं, प्रदोष तिथि में कर सकते हैं और इस तरह से कई तिथियों में इस व्रत, इस उपाय को कर सकते हैं। तो उपाय बहुत ही सरल है। तो उसके लिए क्या करना है, हमें एक तांबे का लोटा ले लेना है, उससे पानी से भर लेना है और उसमें 5-7 बूंद डाल लेनी है हमें गंगा जल की। तो गंगा जल जरूर हमें डालना चाहिए उसमें। और उसके साथ हमें ले लेने हैं एक कटोरी चावल। चावल कैसे भी हो सकते हैं, मतलब टूटे हुए भी हो सकते हैं, साबुत भी हो सकते हैं। और उस और हमें लेनी है एक चुटकी पिसी हुई हल्दी। तो हमें क्या करना है, पहले ये सारी सामग्री हमें इकट्ठी कर लेनी है और जब हमें एक लोटे में जल भर लेना है और उसमें गंगा जल डालकर जो चावल है, एक कटोरी चावल, उसे हम ले लेंगे और अपनी जो मनोकामना है वो भगवान भोलेनाथ का स्मरण करते हुए उस कटोरी चावल को हम एकादशी के दिन, शाम के वक्त एकादशी के दिन इस लोटे में, जिसमें हमने तांबे के लोटे में पानी भरा है, इसमें डाल देंगे। और पूरी रात पूरी रात इस लोटे को जो है पानी वाले स्थान पर, जिस स्थान पर हम अपने घर में जहाँ से सब पानी पीते हैं रसोई घर में, उस स्थान पर आरओ के पास, मटके के पास इस लोटे को पूरी रात के लिए रख के छोड़ देंगे और इसमें साथ साथ एक चुटकी हल्दी भी डाल देनी है। तो ये हमें पानी हो गया, गंगा जल हो गया, चावल हो गया और एक चुटकी हल्दी हो गई। ये चारों चीज़ डालकर हमें मटके के पास, आरओ के पास इस लोटे को रखकर एकादशी वाली शाम को रख देंगे। और सुबह द्वादशी वाले दिन सुबह प्रातःकाल स्नान करके हमारे घर के आसपास अगर कोई बड़ का पेड़ है तो उसके, चाहे मंदिर में हो चाहे बाहर हो, कहीं भी हो सकता है, ये ज़रूरी नहीं है कि आसपास जो भी बड़ का पेड़ मिल जाए तो वहाँ इस वहाँ हमें जाना है। लेकिन उससे पहले हमें एक काम करना है, जो हमने इसमें चावल डाले थे तो उसे चावल को निकाल कर पानी अलग कर देंगे, पानी गिराना नहीं है, पानी को छान कर अलग कर लेंगे और चावल को मिक्सी में पीस लेना है। और मिक्सी में पीस लेने के बाद दोबारा इसी लोटे में वो पानी डालकर और पिसे हुए चावल डाल देंगे।
और फिर उसे हमें लेकर चले जाना है, उसके बाद जाना है हमें बरगद के पेड़ के पास। और फिर वहाँ बरगद के पेड़ के पास हम जाकर भगवान भोलेनाथ से अपनी मन की जो इच्छा है, हमारी जो इच्छा पूरी नहीं हो रही है, हमारे पर कर्जा चढ़ गया है या हमारे पास धन नहीं रुक रहा है, नौकरी लग रही है, जो भी मन की इच्छा है वो सब भोलेनाथ के सम्मुख जाकर यानी कि बरगद के पेड़ के पास जाकर भोलेनाथ से प्रार्थना करनी है और अपने पितृदेव से प्रार्थना करनी है और अपनी मनोकामना कहनी है और ये सारा का सारा जल जो है बड़ के पेड़ की जड़ में चढ़ा देना है। और उस बड़ के पेड़ के पास कोई छोटी सी भी जड़ हो तो वो उसे लाकर अपने पास अपने घर ले आना है। उसमें से थोड़ी जड़ तोड़कर और लाल कपड़े में हमें लपेट कर उसे रख लेनी है और उस जड़ को हमेशा अपने धन वाले स्थान पर रखें या अपने पर्स में रख सकते हैं या धन वाले स्थान पर रख सकते हैं जहाँ पर हम अपने रुपया, पैसा, जेवर इत्यादि रख सकते हैं, तो वहाँ भी रख सकते हैं। तो इस उपाय से करके ये देखिए आपको कितना धन का लाभ होगा, आपको बहुत ही जल्दी रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। और इससे आपके जो भी धन संबंधी रुकावटें आ रही थी वो सारी रुकावटें दूर हो जाएंगी, आपका व्यापार चलने लगेगा, अगर नौकरी नहीं है नौकरी लगने लगेगी। मतलब कहने का ये है धन संबंधी जितनी भी समस्याएं थी सारी समाप्त होने लगेंगी। तो इस उपाय को आप pitrapaksh में ज़रूर कर लें। अगर आप एकादशी वाले दिन ना कर पाएँ तो प्रदोष काल में या फिर जो अमावस्या आएगी तो उसमें आप इस उपाय को कर सकते हैं। तो इस उपाय को करने से बहुत ही ज़्यादा ये लाभ होता है। पूज्य गुरु जी का ये बहुत ही ज़्यादा सटीक उपाय है, बहुत ही चमत्कारी उपाय है। इसे लाखों लोगों ने आजमाया है और उपाय को गुरु जी के करते हैं जो लोग, उन्हें अवश्य ही लाभ होता है।
और यहाँ पर है प्राचीन पीपल का पेड़।
वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक, कमेंट और शेयर भी करना।